आप सभी का सुपर Concept Classes में स्वागत है। और आज के इस वीडियो में आप लोगों को क्लास टेंथ सामाजिक विज्ञान के Weekly Test का वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस कराने वाला हूं, इसलिए आप लोग इस वीडियो को पूरा देखिए। देखिए, आप लोगों का Weekly Test का जो एग्जाम है शनिवार शनिवार को हो रहा है, तो शुक्रवार के शाम को जो वीडियो आएगा उसको आप लोग पक्का देख लेना, क्योंकि आप लोगों का जो Weekly Test में जो क्वेश्चंस पूछा जा रहा है ना, शुक्रवार को मैं आपको जो वीडियो दूंगा उसी वीडियो से आप लोगों का मैक्सिमम क्वेश्चंस पूछा जाएगा, इसलिए आप लोग उस वीडियो को पक्का देखना। अगर आप लोग हमारे चैनल पर पहली बार आए हैं तो फटाफट चैनल को Subscribe कर लीजिए। और देखिए, यहाँ पर मैं आपको जो क्वेश्चंस करवा रहा हूँ ना, ये आप लोगों का Weekly Test के लिए तो इंपॉर्टेंट है ही, और साथ ही साथ आप लोगों का जो फाइनल एग्जाम होगा उसके लिए भी बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। तो चलिए शुरू करते हैं और एक एक करके हर एक क्वेश्चन को देख लेते हैं। तो देखिए, यहाँ पर हमारे पास जो सबसे पहला जो क्वेश्चन है आप लोग देख सकते हैं, क्वेश्चन नंबर वन क्या है कि बेल्जियम में सामाजिक विभाजन का आधार है। तो बेल्जियम में जो सामाजिक विभाजन हुआ था इसका जो मेन आधार था भाषा, यानी कि भाषा के आधार पर हुआ था। तो क्वेश्चन नंबर एक का सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, यानी कि भाषा हो जाएगा इसका आंसर। आगे देखो अगला क्वेश्चन क्या है कि श्रीलंका में बहुसंख्यक कौन है? तो वहां पर बहुसंख्यक था सिंगली, ठीक है, सिंगली हो जाएगा इसका सही उत्तर। क्वेश्चन नंबर दो का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी। आगे देख लो अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर तीन। क्वेश्चन नंबर तीन है कि बेल्जियम में डचों की आबादी कितना प्रतिशत है? तो उनसठ प्रतिशत हो जाएगा इसका राइट आंसर, 59%। क्वेश्चन नंबर चार है कि बेल्जियम में मुख्य रूप से कौन सी भाषा बोली जाती है? तो जर्मन, डच, फ्रेंच सब हो जाएगा। ऑप्शन नंबर डी इसका सही उत्तर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर पाँच देखो कि भारत में किस प्रकार की शासन प्रणाली है? तो भारत में संसदीय, ठीक है, संसदीय शासन प्रणाली है, या फिर आप इसको संघात्मक शासन प्रणाली भी बोल सकते हो, ठीक है, संघात्मक शासन प्रणाली बोलो या फिर संसदीय शासन प्रणाली बोलो, एक ही बात हुआ। तो भारत में किस प्रकार की शासन प्रणाली है या फिर किस प्रकार की शासन व्यवस्था है? तो संघात्मक या फिर संसदीय शासन प्रणाली भारत में है। आगे देखो अगला question, question number six. Question number six है कि श्रीलंका में तमिल देश की कुल जनसंख्या का कितना प्रतिशत है? तो भाई देखो तमिल, तमिल जो था ना वहाँ पे अठारह परसेंट, ठीक है, देश की कुल जनसंख्या का तमिल कितना परसेंट था? अठारह परसेंट तमिल था, अठारह परसेंट, अठारह प्रतिशत इसका आंसर होगा। क्वेश्चन नंबर सेवन क्या है देख लो। क्वेश्चन नंबर सेवन हमारे पास है श्रीलंका का राजकीय धर्म क्या है? तो श्रीलंका का जो राजकीय धर्म है यह है बौद्ध धर्म। बौद्ध हो जाएगा इसका सही उत्तर, बौद्ध धर्म इसका सही आंसर हो जाएगा। श्रीलंका का राजकीय धर्म क्या है? बौद्ध धर्म है। क्वेश्चन नंबर आठ है कि भारत में क्षेत्रीय सरकार के लिए दूसरा नाम क्या है? तो दूसरा नाम है राज्य सरकार। क्या हो जाएगा? राज्य सरकार। क्षेत्रीय सरकार को यहाँ पे राज्य सरकार भी बोला जाता है। बेल्जियम को स्वतंत्रता कब प्राप्त हुई? तो चार अक्टूबर अठारह सौ तीस को, याद रखना चार अक्टूबर अठारह सौ तीस इसका राइट आंसर हो जाएगा।
क्वेश्चन नंबर दस क्या है देखो, निम्न में से कौन से जैव संसाधन नहीं है? जैव संसाधन किसको बोलते हैं? जिसमें जीवन होता है। तो भाई मनुष्य में जीवन होता है, ये जैव संसाधन है। पशु में जीवन होता है, ये जैव संसाधन है। वनस्पति जात में जीवन होता है, ये जैव संसाधन है। चट्टान, जो चट्टान होता है, चट्टान में जीवन नहीं होता, यानी ये जैव संसाधन नहीं, ये अजैव है। तो दस का सही उत्तर ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा, चट्टान इसका राइट आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर ग्यारह है, क्या देख लो कि इनमें से कौन नवीकरण योग्य संसाधन है? नवीकरण योग्य संसाधन किसको बोलते हैं? जिसका यूज करने के बाद दोबारा हम लोग जिसको प्राप्त कर सकते हैं, जैसे सौर ऊर्जा। सौर ऊर्जा ऐसे कभी खत्म नहीं होगा, ठीक है। तो ग्यारह का सही उत्तर ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा, सौर ऊर्जा, पवन ऊर्जा, ये सब क्या है, नवीकरणीय हमारा है। क्वेश्चन नंबर बारह, काली मृदा को किस नाम से जाना जाता है? तो काली मृदा को रेगर मृदा भी बोला जाता है। काली मृदा को रेगर मृदा भी बोला जाता है। और काली मृदा जो है कपास की खेती के लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, ठीक है। कपास की खेती के लिए सबसे ज़्यादा जरूरी है क्या है? काली मृदा। और काली मृदा को रेगर मृदा भी बोला जाता है। आगे देखो, नई जलोढ़ मृदा को क्या कहा जाता है? तो नई जलोढ़ मृदा को बोला जाता है खादर, ठीक है। और जो पुरानी जलोढ़ मृदा होता है उसको बोला जाता है बांगर। यानी जलोढ़ मृदा दो प्रकार का होता है, एक होता है खादर और एक होता है बांगर। तो जो हमारा नया जलोढ़ मृदा होता है उसको बोला जाता है खादर, और जो पुराना जलोढ़ मृदा होता है उसको बोला जाता है बांगर। याद रखना बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। आगे देखो अगला question, question number fourteen. Question number fourteen हमारे पास क्या है कि किस मिट्टी में लोह धातु की अधिकता होती है? तो लाल मिट्टी, लाल मिट्टी में लोह धातु की अधिकता होती है। क्वेश्चन नंबर पंद्रह देखो क्या है कि लोह किस प्रकार का संसाधन है? तो जो लोहा होता है ना, जो लोहा होता है भाई, ये हमारा अनवीकरणीय योग्य संसाधन है। देखो मैक्सिमम जो भी खनिज है, जैसे कोयला हो गया, लोहा हो गया, या फिर कोई सा भी आप मेटल का बात कर लो, तो ये सब हमारा अनवीकरणीय योग्य संसाधन हो जाएगा। आगे देखो अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर सोलह क्या है? क्वेश्चन नंबर सोलह है कि बांगर और खादर किस प्रकार की मिट्टी है? तो जलोढ़ मिट्टी। जलोढ़ मिट्टी का ही दो नाम है, एक बांगर और एक खादर, याद रखना। जलोढ़ मृदा दो प्रकार का होता है, बांगर और खादर। क्वेश्चन नंबर सत्रह हमारे पास क्या है कि किस प्रकार की मृदा में कंकड़ की मात्रा अधिक होती है? तो कंकड़ की मात्रा अधिक पाई जाती है बांगर में, ठीक है, बांगर में सबसे अधिक कंकड़ पाया जाता है। क्वेश्चन नंबर अठारह देखो क्या है, निम्न में से किसे मेटरनिक ने हमारी सामाजिक व्यवस्था का सबसे खतरनाक दुश्मन बताया? तो इसका उत्तर हो जाएगा मेजिनी। देखो मेजिनी कहीं कहीं पर लिखा रहता है, कहीं कहीं पर इसका नाम लिखा रहता है जिउसेपे मेत्सिनी, ठीक है, जिउसेपे मेत्सिनी, इसका पूरा नाम है जिउसेपे मेत्सिनी। कहीं कहीं पर मेजिनी लिखा रहता है, कहीं कहीं पर जिउसेपी मेत्सिनी लिखा रहता है, तो कंफ्यूज नहीं होना है, मेत्सिनी बोला जाए मेजिनी बोला जाए एक ही हुआ। तो मेटरनिक ने क्या बोला है जिउसेपे मेत्सिनी को, इसको बोला है कि ये हमारे समाज व्यवस्था का सबसे खतरनाक दुश्मन है। तो अठारह का सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा मेजिनी, इसका राइट आंसर हो जाएगा। आगे देख लो अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर उन्नीस क्या है, चार चित्रों की श्रृंखला किस कलाकार ने बनाई जिसमें उन्होंने अपने सपनों का संसार रचा? तो ये क्या था, फ्रेडरिक सरयू ने। किसने? Frederick Saryu. Option number B यहाँ पर इसका राइट आंसर हो जाएगा। आगे देख लो अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर बीस क्या है। क्वेश्चन बीस है कुस्तुनतुनिया की संधि कब हुई? तो कुस्तुनतुनिया की जो संधि है ये अठारह सौ बत्तीस में हुआ था। कब हुआ था?
1832, 1832 इसका राइट आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर 21 क्या है कि बुर्बो राजवंश का शासन किस देश में था? तो ये था फ्रांस में। बुर्बो राजवंश का जो शासन था ये हमारा फ्रांस में था। क्वेश्चन नंबर 22 देखो, रक्त और लोह की नीति का अवलंबन किसने किया? तो बिस्मार्क ने किया था। रक्त और लोह की नीति या फिर आ, खून और खड़ग की नीति इसको बोला जाता है, ठीक है, खून और खड़ग की नीति भी इसको बोला जाता है, खून और खड़ग की नीति बोलो या फिर रक्त और लोह की नीति बोलो, ये क्या है? बिस्मार्क ने। आगे देख लो अगला क्वेश्चन क्या है, क्वेश्चन नंबर तेईस, ठीक है, क्वेश्चन नंबर तेईस क्या है, यंग इटली और यंग यूरोप नामक दो भूमिगत संगठनों की स्थापना किसने की थी? तो ये मेजिनी, मेजिनी बोलो या फिर ज्यूसेपे मेत्सिनी बोलो, बात एक ही हुआ। तो ज्यूसेपे मेत्सिनी ने दो संगठन यंग इटली और यंग यूरोप का, ठीक है, स्थापना किया था, इस बात को आप लोग याद रखना। आगे देखो अगला क्वेश्चन क्या है कि वियना की संधि कब हुई थी? तो वियना संधि बोलो, वियना सम्मेलन बोलो, ये हमारा 1815 में हुआ था। कब हुआ था? 1815। ऑप्शन नंबर यहाँ पर सी इसका सही उत्तर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर 25 क्या है, देख लो कि जब फ्रांस छींकता है तो बाकी यूरोप को सर्दी जुकाम हो जाता है, यह किसका कथन है? तो ये कथन है मेटरनिक का। किसका कथन है? मेटरनिक। देखो मेटरनिक अलग आदमी है और मेजिनी अलग आदमी है, ठीक है, तो यहाँ पर मेटरनिक इसका सही उत्तर हो जाएगा। 25 का right answer option number B Metternich इसका सही आंसर हो जाएगा। आगे देखो भाई अगला क्वेश्चन क्या है कि जर्मनी का एकीकरण कब पूरा हुआ? तो जर्मनी का जो एकीकरण है ये 1871 में हुआ था। ऑप्शन नंबर बी इसका सही उत्तर हो जाएगा। आगे देखो अगला क्वेश्चन जो है ना क्या है कि इटली का एकीकरण कब पूरा हुआ? तो देखो इटली का जो एकीकरण होता है इसको लेकर ना बहुत ज़्यादा कंफ्यूजन है, कहीं कहीं पर आपको 1861 देखने को मिलेगा, कहीं कहीं पर आपको 1871 देखने को मिलेगा। देखो मैं बता देता हूँ, ऐसे तो इटली का एकीकरण 1861 में हुआ था, लेकिन कंप्लीट तरीके से नहीं हुआ था। कंप्लीट तरीके से 1861 में इटली का एकीकरण नहीं हुआ था। एक्चुअल में अगर देखा जाए तो 1871 में पूरी तरीके से इटली एकीकृत हो गई थी, ठीक है। तो यहाँ पर इसका सही उत्तर आप लोग 1871 ही बोलना, ठीक है, 1871 ही इसका सही उत्तर बोलना आप लोग। तो आप देख सकते हैं यहाँ पर मैंने लिख दिया है कि क्या बात है क्या नहीं। 1861 में पूरी तरीके से आज़ाद नहीं हुआ था, 1871 में ये आज़ाद हुआ था, इसलिए इसका राइट आंसर 1871 हो जाएगा। इस बात को आप लोग जान लो। तो ये रहा हमारा आज का वीडियो, और शुक्रवार के दिन में जो शाम को वीडियो आएगा उसको देखना आप लोग बिल्कुल नहीं भूलना, क्योंकि वहीं से आप लोगों का मैक्सिमम से मैक्सिमम क्वेश्चंस आएगा। तो चलो हम लोग मिलते हैं अगले वीडियो में। Thank you, जय हिंद।